आज हम बनाएंगे बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल का paneer lababdar. इसे बनाना बहुत ही आसान है और शायद ही कोई होंगे जो paneer lababdar नहीं टेस्ट किए होंगे। बहुत ही लाजवाब और बहुत ही डिलीशियस ये पनीर की सब्ज़ी हमने घर पे बनाई। हमारे घर में सब्जी रोटी सब कम पड़ गए। तो वीडियो शुरू करने से पहले चैनल को आप सब्सक्राइब कर लें और वीडियो कंप्लीट ज़रूर देखें। बहुत ही इजी और सिंपल रेसिपी आज हम paneer lababdar की लेकर आए हैं। तो इसके लिए हमें चाहिए Paneer, और Paneer को हमने क्यूब्स में काट लिए हैं और इसी के साथ हमने कुछ वेजीज लिए हैं जिसमें धनिया पत्ता को हमने बिल्कुल बारीक काट लिया है और धनिया का जो डंठल है उसे भी हमने काट कर अलग कर लिया है। और इसी के साथ तीन टमाटर जिसे हमने नॉर्मल कट काटा है और तीन मिर्च को हमने बारीक काटे हैं और आठ से दस लहसुन की कलियां और ये चार से पाँच मिर्च हमने साबुत मिर्च छोड़े हैं, बीच से चीरा बस लगा दिया है। और ये हल्का सा अदरक हमने कद्दूकस किया है और इसी के साथ अदरक लहसुन का पेस्ट हमने तैयार कर लिया है। एक शिमला मिर्च को हमने बारीक काट लिया है, एक टमाटर को हमने बारीक काट लिया है, इसी के साथ हमने एक प्याज को बारीक काट लिया है और तीन प्याज को नॉर्मल कट स्लाइसेस में हमने काट लिए हैं, आप देख सकते हैं। तो गैस के फ्लेम को अब ऑन कर लेते हैं और इस पर कढ़ाई को चढ़ा देते हैं। कढ़ाई को थोड़ा गर्म होने दें। हम एक और कढ़ाई चढ़ा रहे हैं, इसे भी गर्म करके दोनों में हम मस्टर्ड ऑयल ले लेंगे, आप देख सकते हैं। और तेल को भी थोड़ा गर्म होने दें और एक कढ़ाई में हम Paneer को तल लेंगे थोड़ा सा, हल्का सा, ज़्यादा डीप फ्राई हमें नहीं करना है, बस Paneer को डालना है। और Paneer को अच्छे से डालने के बाद Paneer में हम ऊपर से हल्का सा नमक छिड़क लेंगे और इसी के साथ कश्मीरी लाल मिर्च हल्का सा, और इसे बस हल्का सा मिक्स करके Paneer को रेडी कर लेना है और निकाल लेना है। ज़्यादा डीप फ्राई हमें करना नहीं है। बस Paneer में जो पानी होता है, पानी का अंश होता है, उसे हल्का सा निकाल लेना है और बस Paneer हमारा रेडी है। Paneer को हम निकाल लेंगे, ज़्यादा डीप फ्राई हमने नहीं किया, आप देख सकते हैं। और इसी तरीके से हम अपने सारे Paneer को रेडी कर लेंगे और बस हमारा Paneer रेडी हो चुका है। तो अब चलते हैं दूसरे कढ़ाई की ओर, जहां हमारा तेल गर्म हो चुका है ऑलरेडी। इसमें हम जीरा ले लेंगे और जीरा डालने के बाद इसमें हम गोलकी भी डाल लेंगे और उसके बाद अपने तीन जो हमने स्लाइसेस में प्याज काटे थे उसे लेकर अच्छे से तल लेना है, थोड़ा फ्राई कर लेना है। बिल्कुल आप देख सकते हैं अच्छे से मिक्स करके प्याज को इसे थोड़ा ही देर फ्राई कर लें।
और जब इस स्टेज पे हमारा प्याज आ जाए तो इसमें हम अपने तीन जो हमने टमाटर काटे थे बड़े-बड़े पीसेस में, उसे डालकर अच्छे से थोड़ा तल लेंगे। और टमाटर थोड़ा गलने लगे जब, तो उसमें हल्का सा नमक दे देंगे ताकि हमारा टमाटर और जल्दी गल जाए अच्छे से। और उसके बाद हरी मिर्चें जो हमने साबुत लिए थे उसे डाल देंगे और इसे भी अच्छे से फ्राई करेंगे। उसी के साथ लहसुन की आठ दस कलियां इसमें डालकर फ्राई कर लेंगे थोड़ा, और हल्का सा अदरक, ज़्यादा अदरक नहीं, हल्का सा अदरक। और इसी के साथ धनिया पत्ता का जो डंठल हमने अलग किया था उसे डालकर अच्छे से सबको फ्राई कर लेना है। अब थोड़ा मसाले इसमें डाल लेते हैं, जिसमें हमने एक चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर और थोड़ा तीखापन के लिए Red Chilli Powder और कलर के लिए कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, सब एक एक चम्मच हमने लिया है। और हल्का सा पानी का छींटा मार के मसालों को अच्छे से भून लेना है। थोड़ा सा आप पानी भी ले लें और अच्छे से सबको भून लेना है। बिल्कुल बारीक से मसाले हमारे भुन जाएं और सब्ज़ी भी हमारी गल जाए, इस हिसाब से आप पानी हल्का ले लें। उसके बाद इसमें हम कुछ काजू डाल लेंगे। आप देख सकते हैं बीस से पच्चीस काजू के पीसेस हमने डाले और ये बीस से पच्चीस ग्राम हमने Magaj डाला है। आप अपने अनुसार काजू और Magaj ले लें, क्योंकि इसी पे पूरी ग्रेवी हमारी डिपेंडेंट है। और इसी के साथ हम पांच छोटी इलायची, एक बड़ी इलायची और एक इंच दालचीनी का टुकड़ा सब डालकर इसमें दो तेज पत्ते हम डाल रहे हैं और इन सबको अच्छे से मिक्स करके ग्रेवी में एकदम अच्छे से भून लेना है। और हल्का सा ढक्कन लगाकर एक से दो मिनट इसे छोड़ दें और तो एक से दो मिनट बाद हमारी सब्ज़ी बिल्कुल रेडी हो चुकी है। तो इसमें हम कश्मीरी लाल मिर्च, जो साबुत कश्मीरी लाल मिर्च होती है, उसे डाल लेंगे और अच्छे से इसे मिक्स करके हमारा ग्रेवी सूख चुका है। तो इसमें हल्का सा पानी ले लेंगे और सबको अच्छे से मिक्स करके दो से तीन मिनट के लिए इसे अच्छे से पका लेना है। और बस दो से तीन मिनट बाद गैस के फ्लेम को कर देना है ऑफ और इस सब्जी को अच्छे से निकाल कर थोड़ा ठंडा होने दें। और जब ये ठंडा हो जाए तो इसमें जो हमने खड़े मसाले डाले थे उसे चुन चुन कर हम निकाल लेंगे। आप देख सकते हैं हमने तेज़पत्ता, इलायची सब निकाल लिया है। सारे खड़े मसालों को हम अच्छे से निकाल लेंगे और बस ये हमारा ठंडा हो ही चुका है। तो इसे मिक्सी जार में डालकर अच्छे से फाइन पेस्ट तैयार कर लेना है। आप अपने अनुसार हल्का सा पानी भी ले सकते हैं, बाकी एकदम बिल्कुल ऐसा फाइन पेस्ट तैयार कर लेना हमें। और ये देखिए हमारा पेस्ट बिल्कुल रेडी हो चुका है।
बिल्कुल ऐसे ही गाढ़ी पेस्ट आपको रेडी कर लेनी है और हमारा पेस्ट बिल्कुल रेडी है। तो चलते हैं आगे वाले प्रोसेस में। फिर से हम गैस के फ्लेम को ऑन कर लेंगे। अब बारी है तड़के लगाने की, तो गैस के फ्लेम को ऑन करके इस पर हम फिर से कढ़ाई गरम कर लेंगे डालकर और इसमें हल्का सा मस्टर्ड ऑयल, उसके बाद मस्टर्ड ऑयल के साथ हम इसमें हल्का सा बटर भी यूज़ कर रहे हैं, बटर भी डाल लेंगे। बटर का क्यूब आप देख सकते हैं और इसे हल्का सा मिक्स करके बस इसमें जो हमने बारीक काटे हैं वेजिस उसे डाल लेंगे। प्याज हमने डाल लिया है और इसे हल्का सा स्टर्ड कर लेंगे। जब हमारा प्याज अच्छे से भून जाए उसके बाद हम इसमें अपना जो शिमला मिर्च हमने बारीक काटा है उसे डाल लेंगे और इसे भी थोड़ा भून लेंगे अच्छे से। आप देख सकते हैं बिल्कुल अच्छे से फ्राई करना है। और फिर जो हमने एक टमाटर बारीक काटा था उसे भी लेकर अच्छे से इसे फ्राई कर लेना है और सारे वेजीज को अच्छे से फ्राई कर लें। हरी मिर्च जो हमने बारीक काटा और अदरक लहसुन का जो पेस्ट हमने लिया है सबको अच्छे से डालकर हमें फ्राई कर लेना है। तीन से चार मिनट का टाइम लगता है। उसके बाद ये देखिए हमारा बिल्कुल वेजीज सारा फ्राई हो चुका है। तो गैस के फ्लेम को बिल्कुल लो कर लेंगे और इसमें हल्का सा फिर से हम मसाले डालेंगे। हल्का सा हल्दी पाउडर आधा चम्मच, कश्मीरी लाल मिर्च आधा चम्मच और स्वादानुसार नमक, क्योंकि नमक हमने ग्रेवी में भी डाला है तो आप अपने स्वादानुसार नमक दे दें। और बस अच्छे से मसालों को थोड़ा भुने। उसके बाद पानी का छींटा मार के हल्का सा पानी ले लेंगे हम और पानी के साथ अपने मसालों को थोड़ा देर अच्छे से भून लेंगे। उसके बाद जो हमने ग्रेवी तैयार किया है, पेस्ट वाली ग्रेवी, उसे छन्नी की मदद से हल्का सा पानी डालकर इसे अच्छे से छान लेना है अपने कढ़ाई में, जिसमें हम तड़का लगाएंगे वेजिस का। तो बस ये देखिए हम छन्नी से छान ले रहे हैं अपने पूरे पेस्ट को। बिल्कुल अच्छे से छान ले आप चम्मच की मदद से। और ये हमारा पेस्ट बिल्कुल कढ़ाई में जा चुका है। हमने अपने सारे पेस्ट को छान लिया है अच्छे से और इसे थोड़ा देर अच्छे से भून लें। और बस अपने ग्रेवी के कंसिस्टेंसी के हिसाब से आप पानी डाल लें इसमें। उसके बाद हम इसमें यूज़ कर रहे हैं एक चम्मच चीनी अपने ग्रेवी के टेस्ट को बैलेंस करने के लिए। और इसे अच्छे से फ्राई करने के बाद इसमें हम अपने paneer को डाल लेंगे, जिसे हमने हल्का सा तला था। और बिल्कुल हमारा ग्रेवी वगैरह सब रेडी था ही। paneer डालने के बाद इसमें हम हल्का सा कसूरी मेथी बिल्कुल हाथ से मैश करके डाल लेंगे और अच्छे से इसे मिक्स करने के बाद इसमें हम बिल्कुल Fresh Cream का यूज़ कर रहे हैं।
अपने Fresh Cream को हम इसमें डाल लेंगे ग्रेवी में और सबको अच्छे से मिक्स कर लेना है। अब आप इसका कलर देख सकते हैं, बिल्कुल paneer lababdar हमारी रेडी हो चुकी है। तो इसमें हल्का सा ऊपर से हम धनिया पत्ता डाल लेंगे, जो हमने पत्तों को बारीक काटा था, और बस इसे भी अच्छे से मिक्स करके रेडी कर लेंगे। हमारा paneer lababdar बिल्कुल रेडी हो चुका है। आप देख सकते हैं क्या है लाजवाब ग्रेवी रेडी हो चुकी है हमारी। तो गैस के फ्लेम को हम कर देंगे ऑफ और इसे दूसरे बर्तन में हम ट्रांसफ़र कर लेंगे। और हमारी paneer lababdar बिल्कुल रेडी हो चुकी है सर्व करने के लिए। तो इसे हम सर्व करते टाइम प्लेट में अच्छे से निकाल लेंगे। और ये हमारी paneer lababdar. तो वीडियो अगर पसंद आया हो तो एक लाइक ज़रूर दें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। बहुत इजी रेसिपी है, आप ज़रूर ट्राई करें। बस आप भी हमारी तरह इसका लुत्फ़ उठाएं घर पर। रेस्टोरेंट जाने की ज़रूरत नहीं, रेस्टोरेंट स्टाइल paneer lababdar हमारी रेडी हो चुकी है। और 20 से 25 मिनट में आप घर पे ये लाजवाब सब्ज़ी बना सकते हैं, जो हर किसी का फेवरेट होता है। तो बस अपने प्लेट में जो हमने सर्व किया है उसे अच्छे से निकाल कर इसके ऊपर से हल्का सा धनिया पत्ता डाल लेंगे और हल्का सा फिर से Fresh Cream और बस सर्व कर देंगे। और इस सब्ज़ी के चक्कर में हमारे घर में रोटी और सब्ज़ी दोनों घट गई, इतना डिमांड करते हैं लोग। तो ज़रूर आप इंजॉय करें इसे।